उत्तर प्रदेश के बहराईच में दुर्गा प्रतिमा विसरजन जुलूस के दौरान हुआ बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा। सोमवार को एक बार फिर से हिंसा भृती। फाइरिंग में जान गवाचु के युवक राम गोपाल मिश्रा की अंतिम यात्रा में शामिल लोगों ने कई गाड़ियों और दुकानों में आग लगा दी। ग्रामीन लाठी डंडों के साथ सडकों पर उतराए। विरोध प्रदर्शन हिंसक होने पर पुलिस ने आसु गैस के गोले छोड़े और लाठी चार्ज किया। वहीं डिये मौनिका रानी से लेकर स्प्री व्रिंदा शुकला तक स्थितियों से निपटने के लिए सडकों पर उतनी। इस बीच विपक्ष सरकार को घेरने में लगा है। प्रदाइक्ता को आपका मौन समर्थन है। आप कानून विवस्था सम्हालने में फेल हुए हैं। आपका पुलिस और प्रसाशन खुद इस फसाद के कुछ अक्र के पीछे हैं। आखिर इंटेलिजेंस कहां थी? कहां था प्रसाशन? आखिर किसने इस फसाद को उक्साया? हम सब लोगों ने जंडा उखाणने और लगाने वाला वीडियो देखा, वेह शर्मनाक और भयावा एवं आपकी सरकार पर सवाल या निशान। इसके लावा बहराईच हिंसा को लेकर कॉंग्रिस नेता प्रियंका गांधी ने भी सोशल मीडिया पर अपनी प्रतिक्रिया और सभी से शांती बनाय रखने की अपील की हैं। उन्होंने लिखा है, बहराईच उत्तर प्रदेश में हो रही हिंसा और प्रसाशन के निश्क्रिय होने की खबरें अत्यांत दुखत और दुर्भागे पूर्न हैं। मैं प्रदेश के मुख्यमंत्री जी एवं राज प्र इसके लावा बहराईच विवाद पर फैजबाद से सांसर और सपानेता अब्धेश प्रसाथ ने भी सरकार और लॉइन ओर्डर को लेकर सवाल उठाएं। से वहां के नुवासियों से मेरा मिनमृता पूर्वक निवेदन है कि सवहर्थ काइम करने में और आगे कोई घटना न हो शांती काइम करने में अपना हर्ता से योगदान दें। और ये दर्वनाग भी बहुत दर्वनाग है और बहुत ही हिदर बिदारक घटना है और यहां तक ये कि पुलिश का अगर पहले से ठीक से इंतिजाम किया होता या उस पर ध्यान दिया होता तो घटना न घटनी। ये सारे विशे तो बगत के हैं जात के विशे हैं कौन दोसी है कितना दोसी है जिम्मेदारी किसकी है ये बात की बात है लेकिन आज मुझूदा इस चित में इस गड़ी में केवल समाच के सभी बर्गों से राजनी से उपर उठकरके मेरा बिनमने मेदन है कि सांतिय और सभ कायम करने में हर तरह का सयोग दें बता दे कि बहराईच जिले का ये पूरा विवाद दुरगा प्रतिमा विसरजन के दौरान शुरू हुआ था जब दो समुदायों में विवाद हो गया इसके बाद जमकर पत्थराव और फाइरिंग हुई जिसमें गोली लगने से एक कुआ है, NBT Online की रिपोर्ट